हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे सिंह राशि वालों के लिए 1 से 31 मई 2024 कैसा रहने वाला है, यह महीना आपके लिए क्या लेकर आ रहा है, हर विषय पर सटीक भविष्यवाणी, किस जगह आपको सावधान रहना चाहिए और कहां आपको लाभ मिलने वाला है। लास्ट में बताऊंगी एक अचूक उपाय जिसे करके आप हर परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं और आप अपने भविष्य में आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए वीडियो को अंत तक, लास्ट तक जरूर देखिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। सिंह राशि वाले यह महीना करियर के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा रहने की संभावना दिखाई दे रही है। महीने की शुरुआत में ही दसम भाव के स्वामी शुक्र महाराज नवम भाव में उच्च राशि का सूर्य और बृहस्पति के साथ विराजमान रहेंगे। इसका फायदा यह होगा कि आपको मन चाहा स्थानांतरण प्राप्त हो सकता है। यदि आप नौकरी बदलना चाहते हैं तो इस दौरान प्रयास करने से आपको एक नई और अच्छी नौकरी भी प्राप्त हो सकती है। और यदि आप स्थानांतरण योग नौकरी में हैं तो आपका स्थानांतरण भी समय के दौरान होने की प्रबल संभावना है। इसके बाद महीने के उत्तरार्ध में जब सूर्यदेव 14 मई को नवम भाव से निकलकर आपके दसम भाव में प्रवेश करेंगे तो वह समय आपको और भी अधिक लाभ प्रदान कर सकता है। इस दौरान सरकारी नौकरी करने वाले जातकों को विशेष लाभ प्राप्त होने के योग बनेंगे और किसी सरकारी घोषणा के कारण आपको कार्य क्षेत्र से संबंधित धन लाभ भी हो सकता है। दसम भाव के स्वामी शुक्र महाराज 19 मई को दसम भाव में प्रवेश करेंगे। इस दौरान ऑफिस में फालतू की गपशप लगाने से बेहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें, तभी आप अपनी नौकरी को और बेहतर बना पाएंगे और कार्य क्षेत्र में अपनी जगह बना पाएंगे। छठे भाव के स्वामी शनि महाराज का पूरे महीने सप्तम भाव में बने रहना आपको नौकरी में अच्छी पदोन्नति प्रदान कर सकते हैं। व्यापार करने वाले जातकों के लिए यह महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। सप्तम भाव के स्वामी शनि महाराज सप्तम भाव में ही विराजमान रहकर आपके व्यापार को मजबूती देंगे। विदेशी संपर्कों से भी आपका व्यापार बढ़ेगा और आपके व्यापार में अस्थायित्व तो आने लगेगा। आप अपनी प्रगति से प्रसन्न होंगे। धीरे धीरे ही सही आप उन्नति के शिखर पर पहुंच रहे हैं। इस समय का पूरा लुत्फ उठाएं। यदि आपकी आर्थिक स्थिति को देखा जाए तो इस महीने आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव की स्थितियां बन सकती हैं। अष्टम भाव में राहु, मंगल और बुध के कारण आर्थिक चुनौती बनी रहेगी। संभावना है आपका स्वास्थ्य पर भी खर्च हो सकता है, चाहे वह आपका स्वास्थ्य हो या परिवार के किसी अन्य सदस्य का अनचाही यात्रा भी आपको खर्च करा सकती है, जिससे आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। हालाँकि दूसरी तरफ नौकरी करने वाले जातकों को अच्छा लाभ मिलने के योग हैं। सरकारी कोष से भी धन की प्राप्ति हो सकती है। यदि आप सरकारी नौकरी करते हैं तो आपको सरकार का कोई लाभ मिल सकता है। व्यवसाय करने वाले जातकों को भी अच्छे धन लाभ के योग बन सकते हैं। हालाँकि आपको ऐसा कोई भी कार्य करने से बचना चाहिए जिसमें कर चोरी का मामला शामिल हो, नहीं तो आप परेशानियों में आ सकते हैं। निवेश करने के लिए यह समय उचित नहीं है, लेकिन पूर्व में किए गए निवेश का अच्छा फल इस दौरान आपको प्राप्त हो सकता है। धर्म, कर्म और सरकारी मामलों से संबंधित कामों में हाथ डालने से आपको लाभ हो सकता है और मान सम्मान की प्राप्ति भी हो सकती है। यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से उतार चढ़ाव से भरा रहने की संभावना है। आपकी राशि स्वामी तो मजबूत स्थिति में रहेंगे, जिससे आपके स्वास्थ्य को अच्छा बनाने का पूरा प्रयास करेंगे। उनकी ओर से रहेगा पूरा प्रयास, लेकिन अष्टम भाव में राहु और मंगल का अंगारक दोष बुध के साथ होने के कारण आपको पाचन संबंधी समस्याएं, पेट से जुड़े रोग, किसी प्रकार की शारीरिक चोट या हानि अथवा शल्य चिकित्सा की संभावना बन सकती है। आपको वाहन सावधानी पूर्वक चलाना चाहिए, क्योंकि दुर्घटना होने की स्थिति भी बन सकती है। किसी से उधार मांग कर वाहन ना चलाएं, नहीं तो दुर्घटना प्रबल रूप से होने की संभावना बन रही है। अपनी ओर से प्रयास करें कि अपने खान पान पर ध्यान दें, बाहर का भोजन करने से बचें और घर का बना खाना ही ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। तरल पदार्थों का सेवन करें, तभी आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा। यदि आपके प्रेम जीवन की बात की जाए तो पंचम भाव के स्वामी बृहस्पति महाराज नवम भाव में बैठकर पंचम भाव को देखेंगे, जिससे आप और आपके प्रेमी के बीच आपसी सामंजस्य बेहतर होगा। आप एक दूसरे का पूरा महत्व देंगे, एक दूसरे की भावनाओं को समझेंगे और धार्मिक रूप से भी आचरण करेंगे। आप दोनों साथ मिलकर किसी मंदिर या धार्मिक स्थल पर भी जा सकते हैं और अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए प्रयासरत नजर आएंगे। आप कोशिश कर सकते हैं कि आपका प्रेम विवाह में तब्दील हो जाए। हालांकि आपके प्रीतम को शारीरिक कष्ट भी इस दौरान परेशान कर सकते हैं, इसलिए उनका एक अच्छे साथी की तरह साथ दें और उनकी मानसिक अथवा शारीरिक परेशानियों को दूर करने में उनकी मदद करें। विवाहित जातकों की बात करें तो सप्तम भाव के स्वामी शनि महाराज सप्तम भाव में ही विराजमान रहेंगे, जिससे आप और आपके जीवन साथी के बीच अच्छा सामंजस्य देखने को मिलेगा। आपके जीवन साथी अपनी बात कहेंगे, उनका आचरण अच्छा होगा, लेकिन अष्टम भाव में राहु और मंगल के अंगारक दोष और उसके साथ बुध की उपस्थिति होने के कारण जीवन साथी की वाणी में कड़वाहट और गुस्सा साफ महसूस होगा और इससे आप दोनों के बीच झगड़ा भी हो सकता है। बेहतर यही होगा कि वाद विवाद को बढ़ने ना दें और जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। यह महीना पारिवारिक तौर पर उथल पुथल से भरा रहने वाला है। दूसरे भाव के स्वामी बुध महाराज महीने की शुरुआत से ही राहु और मंगल के मध्य पीड़ित अवस्था में आपके अष्टम भाव में विराजमान रहेंगे, जिससे पारिवारिक सदस्यों और विशेषकर कुटुंब के लोगों के बीच आपसी झगड़े के योग बन सकते हैं। आपको दूसरे भाव में केतु की उपस्थिति के कारण कोई भी ऐसे शब्द बोलने से बचना चाहिए जिनके दो अर्थ निकल सकते हैं, क्योंकि आपकी सही बातों को भी गलत समझा जा सकता है और इससे परिवार का माहौल बिगड़ सकता है। चतुर्थ भाव के स्वामी मंगल महाराज भी अष्टम भाव में राहु के साथ यदि करके अंगारक दोष बनाएंगे, जिससे पारिवारिक शांति में बाधा पड़ सकती है और आपकी माताजी का स्वास्थ्य पीड़ित हो सकता है। इसलिए आपको उनके स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। दसम भाव के स्वामी के मजबूत अवस्था में रहने के कारण पिताजी को स्वास्थ्य लाभ होगा। आपके भाई बहनों से आपके संबंध हितकारी रहेंगे और आप उनके साथ किसी तीर्थ यात्रा या लंबी यात्रा पर भी जा सकते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई कि कहाँ आपको लाभ मिलने वाला है और कहाँ आपको सावधान रहना चाहिए। अब चलिए जानते हैं क्या उपाय करना चाहिए इन सभी परेशानियों से बचने के लिए और अपने भविष्य में आगे बढ़ने के लिए। आपको प्रतिदिन श्री आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना चाहिए। प्रतिदिन तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें कुमकुम मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए और यहाँ पर प्रार्थना करनी चाहिए सूर्यदेव से आपकी जो भी परेशानी है उस परेशानी का हल तुरंत निकलेगा। रविवार के दिन बैल को गुड़ खिलाना भी आपके लिए लाभदायक रहेगा। चींटियों के लिए आटा और चीनी डालने से आपकी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। तो आप चाहें तो इन सभी उपायों को कर सकते हैं, वरना इसमें से एक दो उपाय जरूर कर लें। सूर्यदेव को डेली सुबह जल देना आप ना भूलें। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपको हर परेशानी से छुटकारा मिलेगी और आप अपने जीवन में आगे ज़रूर बढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।